गुड मॉर्निंग चिल्ड्रन बच्चों, जैसा कि आपको पता है, हमारा लेसन चल रहा है ये पार्ट दस, क्यों जी मर और कैसे कैस लिया, इसी की हम एक्सरसाइज आगे बढ़ाएँगे। ये एक्सरसाइज जो है आपकी पेज नाइन्टी पर है। पेज नाइन्टी पर आप बुक खोलेंगे तो इस एक्सरसाइज को देख पाएँगे। इसमें एक आदमी जो है चक्की चला रहा है, चित्र में देखोगे तो चक्की चला रहा है और ये क्वेश्चन यहाँ पे तीन लिखे हुए मैंने कल भी आपको बताए थे ये। अपने घर के पास की आटा चक्की पर जाओ और पता करो कि ये सब आपको पता करना है। तो मैंने पता करके ये लिख दिया है, आप इसको लिख लेंगे अपनी कॉपी में और लर्न कर लेंगे। सबसे पहला इसमें पूछा गया है वहाँ क्या क्या पिसता है, यानी आटा चक्की जो होती है वहाँ पर क्या क्या पिसता है। तो बच्चों वहाँ पर केवल आटे नहीं पिसते, आटे तो पिसते ही हैं, मक्की का आटा, चावल का आटा, बाजरे का आटा और चने का आटा, गेहूँ का आटा, ये आटे तो पिसते ही हैं। इसके साथ साथ वहाँ पर मिर्च, हल्दी और अन्य मसाले भी पिसते हैं। मिर्च पिसती है, हल्दी पिसती है, धनिया पिसता है, गरम मसाले पिसते हैं, सौंफ पिसती है, मेथी पिसती है, ये सब मसाले होते हैं, ये भी पिसते हैं तथा बेसन भी पिसता है। चने की दाल को पीसकर बेसन भी बनाया जाता है। तो ये सब चीज़ें वहाँ पर पीसी जाती हैं। आटे के अलावा मिर्च, हल्दी, अन्य मसाले जिनके मैंने अभी नाम बताए और बेसन भी पिसता है। चने की दाल से बेसन बनता है। अगला क्वेश्चन है बच्चों, आटा चक्की किस चीज़ से चलती है? चीज़ से यहाँ पर मतलब है एनर्जी, ऊर्जा। कौन सी ऊर्जा से चलती है, कौन सी एनर्जी उसको चलाने के लिए लगाई जाती है? तो बच्चों आटा चक्की निम्नलिखित चीज़ों से चलती है। नंबर वन, बिजली से। बिजली से तो आपको पता ही है कि आजकल बिजली है, सब जगह बिजली उपलब्ध है, गाँव में भी शहरों में भी, तो आटा चक्की बिजली से चलती है। दूसरी होती है पवन यानी हवा से। पवन हवा को कहते हैं, तो पवन चक्की भी होती है। पहले जब बिजली नहीं थी तो पवन चक्की चलती थी, हवा की एनर्जी को यूज़ किया जाता था चक्की को चलाने में। इसके अलावा एक पन चक्की होती है। पन चक्की यानी पानी से चलने वाली, जो पानी से चलती है उसको पनचक्की कहते हैं। तो पानी की एनर्जी से भी ये चलती है। और इंजन से, एक इंजन होता है जिसमें डीजल डाला जाता है, इंजन में डीजल डाला जाता है, तो कहीं कहीं पर उस इंजन से भी चक्की चलाई जाती है। इसमें लास्ट क्वेश्चन है बच्चों, दिन में चक्की को कितनी बार रोका जाता है? मैंने आपको कल भी समझाया था कि चक्की को मशीनें जो हैं वो काम करते करते गर्म हो जाती हैं और गर्म हो, हो जाने के बाद उनका उनको कोई बार वे फूक भी सकती हैं, जल सकती हैं। तो इस चीज़ को रोकने के लिए बीच बीच में उनको थोड़ा ठंडा किया जाता है। तो चक्की को चलाते चलाते दो या तीन बार रोका जाता है या फिर ज़रूरत के हिसाब से भी रोक सकते हैं कि भाई बहुत देर होगी चलते चलते गर्म हो गई है। चार पाँच बार भी हो सकता है, बहुत ज़्यादा चलाने की ज़रूरत पड़ी हो तो चार पाँच बार भी उसको रोका जा सकता है। जैसा दुकानदार, जैसा चक्की वाला अपना हिसाब से महसूस करता है, वैसे वो उसको रोक कर थोड़ा टाइम देता है ठंडे होने के लिए। बच्चों, घरों में भी हम लोग मिक्सी वगैरह चलाते हैं कुछ पीसने के लिए, दाल की पिट्ठी वगैरह पीसने के लिए मिक्सी चलाते हैं या गरम मसाले पीसने के लिए मिक्सी चलाते हैं तो हम अपनी मिक्सी को भी रोकते हैं थोड़ी देर, क्योंकि वो एकदम से चलते चलते गर्म हो जाती है और गर्म होकर उसका फूकने का डर रहता है तो हम उसको भी बीच में थोड़ा ठंडा होने के लिए टाइम देते हैं। तो इस तरह से चक्की को भी उसी हिसाब से रोका जाता है। तो ये क्वेश्चन आप अपनी कॉपी में लिख लेंगे, लर्न करेंगे। थैंक यू बच्चों, आपका दिन शुभ हो।